हेलो एवरिवान, वेलकम टू आर्वी क्लासिस बचे आज अपाने 6th क्लास दा जो एप्रल माई दा होल सलेबस है ओ एक वार रिवाईज करना है ए सारी दी सारी असाइन्मेंट्स था नो टाइम टू टाइम सेंड कितीय से गिया ते ए सारी दी सारी असाइनमेंट्स पंजाब एजुकेयर एप ते बिल्कुल फ्री ओफ कोस्ट एवलेबल ने तुसी उत्थो भी वेग सकते हो ते जेड़ा साथा चैप्टर नमबर वन ने सिक्स क्लास दाओ की है पोजन प्रेशन नमबर एक देखो की कहनदा है की सारे संजीव इकोजे है पोजन खान दे हन ते साड़ा उत्तर की होएगा नहीं सारे संजीव अपनी श्रीरक बंतर अते उपलब्दता दे अनुसार वक्खो वक्खरा पोजन खान दे हन बचे हर एक दी जड़ी श्रीरक नीड है ना श्रीरक नूदी जरूरत है खाने दी ओ सब दी अलगलाग हुन दी है ओ उस दे हिसाब नाल की कारदे ने अलगलाग तरा दा खाना लें देने प्रेशे नंबर दो केंदा है पांज अजे है पोद्धे अते उना दे हिस्सेया दे ना लिखो जीना नूँ पोजन वांग इस्तेमाल किता जानदा है एथे कुछ एक्जांपल्स दिती है उनाने पांज ही पुछे है जादा भी पुछे जासके जासके देने बेपर्च इनाने देखो केड़े केड़े लिखे है जी में कनक है कनक दे बच्चे आपा बीज खान दे पालक पालक किस चाहेगी पालक मीन्स आपा पत्ते खान दे उसदे सरो दे अपा पत्य भी यूज पर्द साग बंदाहे ना अपा बीज भी कर्दे या। तेल बंदाहे भी ज़धा अलु obvious Secret के ख़ाहन? Mithanid Less lange și Erre beau onion said video content इंज और खुछ भी लिख सकत्या, जी में सूर्च मुखी человек सूर्ज मुखी दे अपा बीज लेन दे ठीक है बीज खान दे उसदे उसदे बीज जदा की हुंदा है उसदे बीज जदा तेल बंदा है clear एदधा बहुत सारी एक्जामपल्स होर हो सक्दिया ने for example जड़ी मूली है मूली दी अपा जड़ खंदे है मूली किस दी एक्जामपल है जड़ दी एक्जामपल है ठीक है next बच्चे प्रशन नमबर तीन ज़ किये matchmaking अपाने मिलान करना है ते एक साइड कोलम उड़ा दितता है ते दुझी साइड कोलम एड़ा दितता है first चलिक है दुझ दही पनीर क्यो एसारे कीना तो प्राप्त उंद्या देखो लास्ट ओप्शन च किये सारे जीवा तो प्रापत उत्पाध है पालक गोबी गाजर एसारी या सबजिया ने share ते चित्ता की कारदेने बच्चे दुझे जानवरा नू खांदे हान शाक्काहारी शाक्काहारी की हुंदेने जड़े पोध्य अते पोध्या दे हिस्स्या नू खांदेने या जड़े पोध्या नू खांदेने ते उनना तो प्रापत हुन वाले जो भी चीजाने उना चीके ते अनल देखो इसनों मैच मेकिंग नूँ नेक्स्ट बच्चे प्रशन है गए खाली स्थान परो खाली थावा पर नियाने फिलिन दा ब्लैंक्स नंबर वन चीता डैश है क्योंकि एहे केवल मास खांदा है जो केवल मास खांदेने उन्हानों बच्चे बोल्या जानदा है मास साहारी हीरन केवल पोद्दे अते पोद्द्या दे हिस्से खांदे हान इसलेए हीरन बच्चे की होजेगा शाक्का हारी जड़े पोद्दे ते पोद्द्या तो प्रापत हुण वाली चिज्जा खांदेने हो शाका हारी, जड़े मास खांदेने हो मासा हारी इड़ी है तोत्ता केवल डैश खांदा है, तोत्ता बच्चे केवल पोद्दे खांदा है ससा, डैश, गा, मच, बकरी, आदी तो प्रापत हुन्दा है, इसलेई एह जीव उत्पाद है इना तो बच्चे सानु की प्रापत हो रहे हैं? दुद्द, गा, मच, बकरी, आदी तो प्रापत हुन्दा है, इसलेई एह जीव उत्पाद है नेक्स्ट है सानु चिन्नी डैश तो मिलती है सानु जड़ी चिन्नी है बच्चे और गन्ने तो मिल दी है चिके ए साधे फिलेंदा ब्लैंक्स होगे complete नेक्स्ट देखो प्रशन नंबर 80 ओहो वितामीन जो साधी चंगी नजर लई जरूरी है तब च्चे साधी नजर नु ठीक हों राकता है वितामीन ए तो मिल दा है नेक्स्ट है ओहो खनीच जो साड़ी हड़िया लई ज़रूरी है बचे हड़िया नो मजबूत कौन रखेगा कैल्शियम ओह खनीच जो साड़ी हड़िया लई ज़रूरी है उस दाना की यह कैल्शियम प्रश्य नमबर तेन सब तो पहला उसने पुछा चरबी ते बचे चरबी सानू की न की न तो मिल दीए अंडे तो मिल दीए उन्हाने दो ही अग्जाम्पल्स पुछे है नेक्स्ट आ निशास्ता जिनू बोल दे अपा कार्भोहईड्रेट ये आलू तो मिल दाए, चावल तो बहुत जादा मिल दाए, ते आलू ते चोली दे एक्जाम्पल होगी Next है मोटा अहार, मोटा अहार बच्चे जिनना भी साड़ा सलाच जो भी चिज़ां दिया ने वो सारा मोटा अहार है जी में पालक है, गोबी है, खीरा हो गया है ना, इसारे की ने, इसारे मोटा अहार दी एक्जाम्पल्स ने Next है प्रोटीन, प्रोटीन किस तो मिल दाए, दुद्ध तो, अंडे तो, मच्छी तो, etc Question number 4, इना विच्चो सही कथा नू सही दा निशान लगाओ ते पहला इना ने बुल्ले हो है, केवल चावल खान नाल असी अपने श्रीर दे पोशक लोडा नू पूरा कर सकने हा आप बच्चे बिल्कुल गलत है स्टेटमेंट, क्योंकि सानू इक टाइप दाईजे अपक यह न पोजन खाली है ते उस चो सारे पोशक तत मिल जान, एद दा पॉसिबल नहीं है जी में पॉर एक्जांपल्स चर्बी है, सानू किस तो मिल रही है, क्यों तो मिल रही है, अंडे तो मिल रही है न ते सिर्फ चर्बी लेलनाल साटा पूरा जड़ा विकास है और नहीं हो सकदा चानू चर्बी भी चाही दिया, सानू कार्बोहाइडरेट भी चाही दिने, प्रोटीन भी चाही दिने, खनी, जै, मोटा हार पानी ये सारी लग-लग चीज़ा साड़े पोजन चो होनिया चाही दियाने उदो ही साड़ा जड़ा पोजन है ओहो संतूली तहार कहलाएगा ये option की हो गया गलत है कि चावल खान नाल सारी लोडा पूरिया हो जान गया next देखो कि ये adda number संतूली त पोजन खा के तुरुटी रोगा नो तो बचया जा सकता है next देखो बच्चे की है next है श्री लई संतूली त पोजन विच कई तरह दे पोजन पदार्थ होने चाहिएदे हैं बिल्कुल इक टाइप दे पोजन ज मैं एदधा नहीं गया सकती कि इस चे सब कुछ संतूली त है तो सान्नू काफी तरह दे पोजन पदार्थ चेड़े हो लेने पैणगे next है श्रीर दे सारे पोशक तत पूरे करन लई के वल मास काफी है no एक जड़ा option है या एजड़ी statement हो गलत है सान्नू जड़े साथे श्रीर दे पोशक तत दी पोजन खाना बेंदा है बच्चे जी में कार्बोहाइडरेट दे जड़े स्रोत ने ओ लग लगने पोशक तत ओकी होनगे पूरे होनगे केवल मास इसनू पूरा नहीं काट सागदा या फिर बेपरच बच्चे था नो पुछले आ जावे सिर्फ दुद्ध पीण नाल सब कुछ मिल जएगा या सिर्फ एपल खान नाल थाटे सारे पोशक तत पूरे हो जानगे सिर्फ पालक खान नाल सारे पोशक तत पूरे हो जानगे यह संतूलित पोजन उस दे विच लग-लग टाइप दा पोजन होना चाहिए थोड़ा जा पोजन होवे जिस्ट कार्बुईड्रेट है थोड़ा जा होवे जिस्ट प्रोटीन मिल रहे न ते पूरा संतूलित हार होजेगा हो next question है भच्चे, fill in the blanks, खाली दे स्थान परू ते पहला साथा question की चेए डएश ही विटामीन डी दी कमी कारण होँदा है भच्चे विटामीन डी कमी दी कमी दी नाल हो जान दा है, rictus हड़िया जडिया ने ओं कम्जोर हो जान दिया ने नेक्स्ट है डैश दी कमी नाल बेरी बेरी नादा रोग हो जानदा है ते बचे बेरी बेरी नादा रोग हुंदा है विटामिन बी दी कमी नाल इच होएगा कि जड़िया मास पेशिया ने ओ कमजोर हो जान किया ते जड़ा सदा शरीर है उस चलगेगा जिमें एनर्जी नही हो रही है उस रोग नों अपा बोल देया बेरी बेरी रोग नेक्स्ट है विटामिन सी दी कमी नाल की होएगा विटामिन सी दी कमी दे नाल होजेगा सकरवी इस दे विच्चो की होएगा बच्चे जे सानू सकरवी रोग होया तो साथे जड़े मसूडे है उना चुकी होएग संत्रा है किन्नों है इना तो सान्नों विटामीन सी मिल जेगा नेक्स देखो कि यह साढ़े पोजन विच डैश दी कमी नाल अंधरात्ता रोग हो जान दाए अंधरात्ता बच्चे की होएगा अंधरात्ता मतलब कमजोर नजर हो जेगी ते जड़ा सान्नों नेरे विच्चे मतलब थोड़ी जी भी रोशनी होए जे नेरे चे अपा देख लिन दे है पट जेसान्नों विटामीन एदी कमी होई ता अपानू बिल्कुल भी अंधरे चे दिखाई नहीं दाएगा ठीक है उन्हों बोल देने अंधरात्ता रोग नेक्स्ट बच्चे एहे सारनी दिती हुई है विटामीन नते खनी जी लूना दी काट कारन होनवाले तुरटि रोग इक साइड विटामीन तेखनी जिदा ना लिख्या हुए है अगली साइड लिख्या है कि जड़ा रोग लगेगा उसनू की बोल देए हैं ते नेक्स्ट कॉलन च लिख्या हुए है कि लच्छन में सिंप्टम्स की की होणगे या की की होजेगा इस दे अंदर ते सब्तों पहला है vitamin A very very important जे vitamin A दी कमी होगी बच्चेता होजेगा अंदराता अंदरात्ते च होएगा की लच्छन की होणेगे कमजोर नजर अंदे रेविचे काट दिखन लगजेगा या फेर पूरी तरदिखना वी कईवार बांध हो जानता है नेक्स्ट है विटामिन B विटामिन B वन दी कमी नाल बचे हो जानदा है बेरी-बेरी रोग ते बेरी-बेरी रोग चो होएगा कि कमजोर माश पेशिया आते कम करन दी उर्जाविच कमी मिन सान्व हर टाइम में लगया रहेगा कि जिमें जड़ा श्रीर है वो ठक्या ठक्या मैसूस का रहे है साठे तो कोई काम हो नी पार है नेक्स्ट एस विटामिन C जे विटामिन C दी कमी होगी तो की होजेगा सकरवी रोग होजेगा ते इस चो होएगा कि मसूड या चो खून निकलेगा ते जड़ा जखम पर अले टाइम जड़ा है ओकी लगेगा जाधा लगेगा विटामिन D, विटामिन D दी कमी ना होन वाले रोगदा ना है रिक्टस हड़िया दा नरम हो जाना या फिर मुड़ जाना ठीके जड़ामिन D दी कमी होगी ता हड़िया जड़िया ने ओहो नरम होके मुड़ जान गिया नेक्स्ट इस कैल्शियम चीक है कैल्शियम बचे की होएगा जे कैल्शियम दी कमी होगी हड़िया ते दंदा दा खुड़ना पूर्णा स्टार्ट कर देंगे ना समझ द्यो ना, खुड़णा का मतलब हुद्द है, पूर्णे ने, हड़िया पूर्णिया स्टार्ट हो गी, या दंद भी पूर्णे स्टार्ट हो गी, ते कमजोर हो जानगे, ते इस च की होजेगा लच्छन की है, अब्वियस जी बात है, जे हड़िया ते दंद खुड़ना स्टार्ट कर गए इट मींज ओकी हो रेने कमजोर हो रेने फिर नेक्स्ट आ जान दा है आयोडीन आयोडीन बच्चे चे आयोडीन दी कमी होगी ता होजेगा गिलड चीके इस चे होएगा कि जड़ा गला है गले दी जड़ी गरंथी है ओकी होजेगी फुल जेगी ते उना दा दिमाग जड़ाए ओ प्रॉपरली उद्धा कम नहीं कार पाएगा जे उनानू की होगया गिलड होगया चीके नेक्स्ट आ लोहा बच्चे जे लोहे दी कमी होगी साड़े श्रीर विच साननू होजेगा अनीमिया चीके अनीमिया खुन दी कमी होजान दी एस च ते इस दे विच होएगे की वीकनेस बहुत जाधा आचेगी जिनू अपपा की लिखांगे कम जोरी आगी काफी जाधा बोड़ीच नेक्स चैप्टर रे बच्चे चैप्टर नंबर सेवन पोध्यानू जानू जानू ठीके इस दे विच की होएगा अपपा ए चैप्टर दी जड़ी एक्सरसाइज करन तो पहला दो नू एक वारी मेन मेन पार्ट इसके जड़े दास दित्ते जान ठीके ना उजाधा बैटर देगा पहला सालनू पतावना चाहिदा है कि पोध्ये केड़े केड़े पाग हुंदे ने उस तो बाद पाई कोश्चन करांगे ठीके बच हारा दिन दाय पोध्येनू सिद्धा खड़ा हुंच ठीके एजड़े ने पोध्ये दे मेन पागने बचे जड़ा दे मुख काम देखो फंक्शन्स ओफ रूट्स देखने अपने नंबर वान जड़ा मिटी विच पोध्ये दी पकड़ बनाउंदिया हान तान जो एह डिग ना पवे नंबर टू जड़ा मिटी विच्चो पाणी अते खनिज्जा नू सोख दिया हान नंबर त्री कुछ जड़ा पोजन वी जमा कार दिया हान उदा अन्वज चुकंदर गाजर इना विचकी हुंदै बचे पोजन जमा हुंदै नंबर फोर जड़ा मिटी नू खुर नंबर वान तना पोद्दे नू सिधा राखता है नंबर टू तना पाणी अते खनिज्जा नू जड़ा तो सोख के पोद्दे दे उपडले पागा तक पहुचान दा है नंबर त्री कुछ तने पोजन समगरी नू वी जमा कार दे हान जिमे आलू अदरक हल्दी आदी चीक नंबर वान पत्ते क्लोरोफिल अते सूरस दी रोश्णी दी मुझूदगी विच कारबन डायोकसाइड अते पाणी तो पोजन त्यार कर दे हान इस पर किरिया नू परकास अंसलेशन दी किरिया केहा जान दा है ठीक है फोटो सेंथसिस बोल देने इस नू नंबर टू पत् सेस्टो मेटा द्वारा वाद्दू पाणी नू बाहर कर दिन दे हान इस पर किरिया नू की बोल देने वाश्य उत्त सर्जन किरिया बोल देने नमबर फौर कुछ पोध्या दे पत्ते होर कार्ज करन लईवी समर्थ हुन दे हां जी में रख्या कौन कार्थे जी में डंडा थोर हो गया कैक्टस नू बोल दे बच्चा डंडा थोर जी के ते प्रजनन वेच जी में पत्थर चाट ते एजएडे सीगे यूज़ी सीगे या काम सीगे मैं बोल सक्गे पाणी अते खनीज लून चूस दा है ते एक गलत दित्ये स्टेटमेंट तने दा कम थोड़ी नै पाणी ते खनीज लून चूस ना है ना एक आम उन्दा बच्चे जडा दा ते तने नू काटके तुसी उस दी जगा ते की लिखना है जडा जडा मिटी विच्चो पाणी अते खनीज लून चूस दिया हान नंबर टू पत्ते पोद्दे नू सिद्धा खडा रख दे हान गलते है पत्ते थोड़ी ना रख दे सिद्धा खडा कोण रख दे तना ते फिर पत्ते दी जगा की आजेगा तना तणा पोद्दे नू सिद्धा खड़ा रखता है नमबर त्री जड़ा पाणी नू पत्या तक पोचांदिया है जड़ा नी पोचांदिया बच्चे पाणी नू पत्या तक पोचांदा है तणा पाणी नू पत्या तक पोचांदा है नमबर फोर फुल विच पंखडिया आते हरिया पत्या दी संख्या सदा बराबर हुंदी है इन्हों ठीक करके कि में लिखांगे फुल विच पंखडिया आते हरिया पत्या दी संख्या आम तोड़ते बराबर हुंदी है सदा नी बराबर हुंदी आम तोड़ते ब्राबर होंदी है जरूरी नहीं उन्दा बच्चे की जुडिया ही होणगिया तो इन्हों स्टेटमेंट नो पाने ठीक करके किद्दा लिखांगे जे किसे फूल दिया हरिया पतिया आपस विच जुडिया होण ता उस दिया पंखडिया जरूरी नहीं कि आपस विच जुडिया होण ठीक है? हो भी सक दिया नहीं भी हो सक दिया नेक्स्ट है साटे कोल पॉइंट नमबर 6 जे किसे फुल दिया पंखडिया आपस विच जुडिया होण ता इस्तरी केसर पंखुडिया नाल जुड़या होगा तो इस्ट भी सेम ही आएगा कि जरूरी निया कि इस्तरी केसर है जड़ा हो जुड़या ही होगा तो अपा की में लिखांगे इसनों जे किसे फूल दिया पंखुडिया आपस विच जुड़या होगा ता जिरूरी नहीं कि इस तरी केसर जुड़या होवेगा, ओ लग-लग भी हो सकद है, ओ जुड़या होया भी हो सकद है, कमपल्शन नहीं हैगी, नेक्स देखो बच्चे, प्रशन नमबर दो, हेंट लिख्या दे चित्तर बनाओ, किदे किदे चित्तर बनाने अपने पत्ते दा, मूसल जड़ दा, इक फुल, जिस दा तुसी सार्णी 7.3 विच अधियन कित्ता होवेगा, ए बच्चे बुक चे जड़ी सार्णी है, 7.3 चे उस चिक फुल दा चित्ता देता होया है, जिके, देख देया है न दे, डाइग्राम, बच्चे सब तो पहला सार्णी कोल पुछा गया कि पत्ते दा चित्तर बनाना है, तुसी पत्ते दा डाइग्राम बनाना है, ए देखो बच्चे ए रहा पत्ते दे पाक दा डाइग्राम ए इना ने बनाया देखो ए पत्य दि दंडी दिखा दी चीके ए जड़ी ये पत्य दंडी है ए अधर की ये इदा अधार हो गया चीके ए की ये साद्डे को अधर की हो गया मद सिरा this is called lamina ये नूँ बोलना है सिरा चीके ए जड़े पागने तुसी दिखाने ने ते ज़े ज़ एक साइड लिख दो की ए पत्य दि की ये डंडी है चीके इस पत्य दि दंडी पैटियोल बोल देओ जिसनों दुसी नेक्स्ट बच्चे उसने पुछा सिगा एक्जामीनर ने साननू मूसल जाड़दा डाइग्राम बनाना अपा मूसल जाड़दा भी देख लें दे ते र बिल्कुल सिद्धा है काफी डूंगा इतक जान दिया ने एवाली है ठीके ते जडिया रेशे दर जड़दा हुन दिया बच्चे एही जाधा डूंगा इतक नहीं जान दिया डाइग्राम देख लो जडि मूसल जाड़ है अपाने उधी एक मेन रूट बनाके एक मुख ज जाड़ बना आके ठीके थोड़े जे रेशे दिखा देने ने मुटाई बना निये ते दुझी रेविचकी करना है कोई मुख जाड़ नी दिखाई वी सिर्फ अपाने रेशे ही दिखाई है जी के ए ए ए ए ए ए सार्ड़ी ए थे तो रेशे ही स्टार्ट हो रहे है सारे इस इस्च मुख जाड आहा होगी ना बिच वाली मोटा पार्ट इस्च कोई वी मुख जाड नहीं हुंदी मूसल वाले च हुंदी है मुख जाड रेशिदार च नहीं हुंदी नेक्स्ट अपपच्छे की कारदेने मुशल जाड ते रेशिदार जाड है जड़ी इधा इक वाल डिफ्रेंस वेक लें देने ठीके देखो एक साइड मुशल जाड लिखे दुझी साइड जड़ी चाल रही हो है रेशिदार चड जड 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 है ओकी उन्दी है मिटी दे अंदर डुगाई तक जड जड है जड़ी रेशिदार जड होएगी इहें मुशल जड़ा वांग मिटी विच डुगाई तक नहीं जान दिया क्योंकि नदी कोई में जड नहीं होंदी मुसल जडच की आएगा एक लंबी मुख जड़ हुन दी है तो इड़े विच मुख जड़ नहीं हुन दी मुसल जडच देखो बच्चे की यह जड़ा वाक वाक मुटाई दिया हुन दिया हान इदे विच की सिगा रेशेदा रेशेई सिगे जड़ा दी मुटाई इकको जही हुंदी है मुसल जड़ च पॉइंट नंबर फोर देखो बच्चे एहे उना पोध्या विच मिल दिया हान जीना दे पत्या विच जालीदार शीरा विन्यास हुंदा है जड़ी रेशेदार जड़ है उना पोध्या विच मिल दिया हान जीना दे पत्या विच समानंतर शीरा विन्यास यानि की पैलर विनेशन हुंदा है ते बच्चे ए जड़ा डिफ्रेंस है मुसल जड़ ते रेशेदार जड़दा एह बहुत इंपोर्टेंट है चीके, इसनू नोट कर लो Next ऊसने डाइग्राम कीके हा चीका असान्नो Assignment चे की फुलडे पाक दसने अपने फुलडा डाइग्राम बनाना है त्ये वखवख पाक दसने नी आरे आरे फुलडा डाइग्राम इसरी केसर चे देखो की आ BBC living केsरका अंड़कोष टेपू केसर च किया जेगा प्राग कोश तंतू पंखडिया ते निचे की दिखा दिया बच्चे आखी ने ए सड़ी हरीपती है ते ए सड़ी की होगी डंडी होगी ए सारे की ने फुल दे पाग पेपर चे कोशन अलाग तो भी आ सकता जड़ा इस तरी केसर होगी पाग दसो ते की लिखोगे वर्ती का गर वर्ती का अंड कोश ते पूं केसर दे की आजानगे प्राग कोश तंतू पंखडिया क्लियर नेक्स्ट प्रशन बच्चे की ए प्रशन नमबर तीन की तुसी अपने कारदे आले दुवाले जहे पोध्या नू जान दे हो जिस दा तणा लंबा होवे प्रन्तु कमजोर होवे इस पोध्या दा ना लिखो तुसी इस नू किस वर्ग विच रखोगे ते इदा अंसर की आएगा हाँ नेक्स्ट ऋप्रशन नमबर चार नमबर टू तणा जड़ा तो पत्या तक पाणी आते खनीज पोचान दा है प्रेशे नंबर पांच हेंट लिख्या चो किना पत्या विच जालिदार शिरा विन्यास हुन्दा है कना अक तुलसी, मक्की, का, तनिया, चाइना रोज चाइना रोज बच्चे इनों गुलहड भी बोल दे है चीके? प्रेशे नंबर 6 देखो कि कहने दा है जे किसे पोद्दे दी जड रेशेदार होवे ता उस दिया पत्या दा शिरा विन्यास किस तरह दा हुवेगा ता दस्या सिगना किदा दा हुएगा समांतर शिरा विन्यास होवेगा नेक्स्ट प्रशन देखो बच्चे, प्रशन नंबर साथ जे किसे पोद्दे दे पत्तया विच जालीदार शीरा विन्यास होवे ता उस धी जडा किस तरह दिआ हों गिया? जालीदार विच कीमें दस्यासी गा? मुसल जडा हों गिया जोड़ा डिफ्रेंस करवाये था नो मूसल जड़दा ते रेशिदार जड़दा ओ उत्तो तो पड़ो दुबारा उसनू ठीके? क्लियर होजेगा प्रेशन नंबर आठी की कहनदा है किसे एक आगस ते बनी पोद्दे दे पत्ते दी छाप नो वेग के? की तो आठेले एक दसना संभव है कि इस दी जड़ मूसल है जा रेशिदार? हाँ बिल्कुल बच्चे अपा दास सकते हैं जेकर पत्ते दी शाप जड़ शीरा विन्यास है समानतर है ता जड़ की ददी होवेगी? रेशिदार ते जेकर ओ चाप जालीदार है ता जड़ की ददी होवेगी? मूसल मूसल जाड जालीदार चाप दिखाएगा ना पत्ता जड़ा है तेजे कर जाड़केडी हुई रेशेदार हुई ता जड़ा शीडा विन्यास है ओकी ददी चाप दिखाएगा समानंतर प्रशे नमबर नाइन कीसे फूल दे वाकवाक पागा दे ना लिखो की गिये हरिया पत्या रंगदार पत्या पूकेसर इस्तरी केसर ते इना दे अगे पूकेसर और इस्तरी केसर दे वी पाट पुछले जाण ता ओभी तुसी दाश सक्देओ इस तरी केसर्च बच्चे की आजेगा वर्तिकागर वर्तिगा अंडकोष तेपू केसर्च की आजेगा प्राकोष तन्तु पंखुडिया इस दा पाटनी आएगा प्राकोष तन्तु आएगा पंखुडिया लाग गये जड़े फूल हुँंद है बच्छे हो ना दी जड़ी पंखुडिया हुंदियां बचल्स हुद्ध इथे गजाम्पल्स इत्जी है बच्छे तो जड़े पोध्या दे तुसी फूल के लगा में बचिशो万이지 ये न लिख्या विचो की ना पोद्ध्या दे फुल तुसी वेखे हान जिना जिना ते वेखे है तुसी ओ-ओ सारे कड़ देने ने नेक्स देखो नेक्स प्रशन नमबर ग्यारा पोद्ध्या दे उस पागदा ना लिखो जो अपना पोजन बनांदा है इस किरिया नू की कहन दे हन ते पोद्ध्या दे की करदेने पत्ते गी है पत्ते दे अंदर उन्दी है प्रकास अंसलेशन दी किरिया ना पोजन बनांदे हन ते प्रकास अंसलेशन दी केरियाली बच्चे की की ज़रूरी चीजा ने साननू सूरस दी रोशनी चाही दिये पोद्दे जेडे ओं सूरस दी रोशनी विच कार्बन डायोकसाइड दा यूज करके की करदेने अपना पोजन बनांदेने प्रशन नंबर बारा फूल दे किस पाग विच अंडकोश यानी की बीस दनी जडिये मिल दिये ये मिल दिये बच्चे इस्तरी के सरविच लास्ट कोशन इस चेप्टर दा किये प्रशन नंबर 13 जहे दो फूल दे ना लिखो जिना विचो हर एक विच्च संयूक्त अते वकवक पंकुडिया होन सयूक्त पंकुडिया दी एक्जामपल है बच्चे चाइना रोज दे कपा ते वकवक पंकुडिया वाले दी एक्जामपल है सरो दे गुलाब clear ये चैप्टर भी होया finish नेक्स्ट चैप्टर है बच्चे जड़ार वीजन करना है चैप्टर नमबर 9 संजीव अते उना दा चोगिर्दा प्रेशन नमबर 1 देखो अवास किसनू कहन दे हन ते अंसर की आएगा किसे स्थान दा चोगिर्दा जिस वेच पोद्दे जीव जन्तू अते होर जीव रहन दे हन ओकी एक वांदा है अवास प्रेशन नमबर 2 कैक्टस मारूथल वीच जीवन गुजारन लई किस तरह अनुकूलित है ते कुछ पॉइंट्स लिखें कि में हो मारूथल वीच कैक्टस जेड़ा है और अनुकूलित है कैक्टस दे पत्ते कंडेया दे रूप वीच होंदे हन तांकी वाश्यप उत्सर्जन कट होवे नमबर 2 कैक्टस दा तणा मोटा होंदा है जो पाणी संबाल के रखदा है अते प्रकास अंसलेशन भी करदा है नमबर 3 जड़ा मिट्टी वीच डूंगिया चलिया जन्दिया हन तांकी पाणी सोग सका प्रशन नमबर 3 बच्चे कैंदे खाली धामा परो फर्स्ट केडिये पोद्या अते जीवा वीच मिलन वाले विशेश लच्छन जो उना नू इक अवास वीच रहन दे योग बनांदे हन डैश अखवांदे हन की अखवांदे हन अनू कूलन बोल दे बच्चे इसनू नमबर 2 थालते मिलन वाले पोद्य अते जन्तुआ दे अवास नू की कैंदे ने जड़े थालते मिल दे ओस थली चीके नमबर त्री, ओहो अवास, जीना विच पाणी विच रहन वाले पोद्दे अते जीव रहने हन, जेड़े थलते रहने हैं, उस थली, जेड़े जल्च रहने हो की यह जली, ते सी ओप्शन्ज की आएगा, जली अवास अखवान दे हन, नमबर फोर, मिट्टी, पाणी अते हवा, किस अवास दे डैश कटक हन, एने अजेविक अवास दे कटकने, लास्ट जड़ा इस दा, साड़े चो गिर्दे विच होन वाले परिवर्तन, जिना प्रती असी प्रती किर्या कर दे हन, की उखवंदे हन, उतेजना, जीके, उतेजन बोल दे हैं, फिल इन दा ब्लैंक्स बच्चे हो गिया, कम्प्लीट, नेक्स्ट प्रशन है, हेंट लिखी सूची विच्चो के एडिया, नर्जीव वस्तु अहान, हल, सिलाई मशीन, खुम्ब, रेडियो, किष्टी, जल कुम्बी, अते गंडोवा, बच्चे नर्जीव ते जड़ा हाल है, सिलाई मशीन है, रेडियो है, किष्टी है, एसारे कीन है, नर्जीव, ते जड़ी इस दे अंदर की है, जल कुम्बी है, पोद्दा है न, गंडोवा है, ते एक ही है, एसाल लेंदेने, ते एक इनाच आजानगे संजीव च, छीके, खुम्ब है, खुम् नंबर पांजय बच्चे, किसे जड़ी नर्जीव वस्तु दी उधारन देओ, जिस वेच संजीवा वाले दो लच्छन दिख दे हन, ता इनन देखो कि इत्ती एक्जामपल, बदल नर्जीव हन, पार एहे संजीवा वांग वाद्दा आते गती कर दे हन, जीके, बदल जड नर्जीव है, परासन चौल देवी दिख दे न, गईवर, ते एक ही कर देने एवाद्देवी ने, ते एहे संजीवा वाले लच्छन बट बदल है कि नर्जीव ने, क्योंकि उसानी लिंते नेक्स्ट प्रेशन है, प्रेशन नंबर छे, हेंट लिख्या विच्चो केडिया नर्जीव वस्था किसे वेले संजीव दा आंश सन, मक्खन, चमडा, मिटी, उन, बिजली दा बल्ब, खानवाला तेल, नमक, सेब, रबड, मक्खन, मक्खन बच्चे देखो सानु दुद् नेक्स्ट प्रेशन नंबर छे, हेंट लिख्या विच्चो केडिया नर्जीव वस्था किसे वेले संजीव दा आंश सन, चमडा, उन, खानवाला तेल, सेब, रबड, इस सारी चीजा बच्चे जाता सानु जानवरा तो प्रापत हो रिया ने, जाता पोध्या तो प्रापत हो रिया ने, ते किसी ना किसे समे संजीव दा आंश सन, प्रेशन नंबर साथ, संजीवा दे विशेश लच्छना दी सूची बनाओ, ते जरे संजीवे बच्चन दे मे लच्चन की उंदेने वादा करदेने प्रजनन कर देने मींज अपने वरे के होर जीव पैदा कर देने सांग की रिया मलत्याग जो भी एक्स्ट्रा बॉडी के अंदर होएगा न वो बहर कर देने नेक्स्ट है गती कर देने लास्ट इस उतेजना प्रती अनुकी रिया ठीक है नेक्स्ट प्रशन है प्रशन नमबर आठ का दे मेदानी खेतर विच रहन वाले जनत्वानों अपनी होंद बनाई रखन लई तेज गती क्यों जुरूरी है संकेत दिता है का स्थली अवासा विच छूपन लई रुखा दी संख्या बहुत काट हुन दी है इसलिए शिकार करण जड़े मासा हारी लई है जा शिकार होंड तो बचन लई जनत्वा लई तेज गती करनी ज़रूरी हुन दी है जो तेज गती नहीं करणगे तक ही हो जाना है उनका शिकार हो जाना है बच्चे ए जड़ा सड़ा एप्रल मही दा स्लेबस है ओ सड़ा हो गया कंप्लीट रिवीजन दे क्लियर है स्लेबस अपने पहला चैप्टर वाइस कार लिया सिगा ए हुन साथी सारी असाइन्मेंट्स दी रिवीजन होगी ज़े किसे भी बच्चे नों कोई भी प्रॉब्लम आं दिये तुसी कमेंट सेक्शन चे दा सक देओ अपा डिसकस कार लांगे थैंक यू, have a nice day